समस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं बॉलेवर्ट कहाने शानल और मैं हूँ मनिशा आज आप जानेंगे खत्रों के खिलाडी 12 रुबिना दिलेक को मात नहीं दे पाई ये कस्टेंसंस होना पड़ा बाहर खत्रों के खिलाडी 12 में बीते हफ़ते टीम बिक रहा है जहां कस्टेंसंस को दो टीमों में बाटा गया है दोनों टीमों के दो कप्तेन हैं मोहित मलिक और तुशार मलिक चुने गये हैं एलेमेशन स्टन्ड इस बाहर भी अलग हुआ कैप्टन को ये मौका दिया गया था कि वो किसी एक कस्टेंस का नाम ले जो की एलेमेशन स्टन्ड करें तुशार पंडे ने अपनी टीम के चेतना पंडे का नाम लिया और उन्हें ने इसकी वज़ा बताए कि चेतना को दो स्टन्ड मिले थे लेकिन वो उसे पूरा नहीं क कर पाइब वहीं मोहित ने कहा कि पूरे सीजन को देखे तो लुपीन दिले का नाव लेना चाहिए उसका है मतलब ने इस फैसले पे तुशार की टीम के सदस्य गलत बताते हैं लेकिन मोहित ने कहा कि ये उनका फैसला है कौन क्या कहता है इस से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता अबॉट किया शो एलिमिनिशन में अंडर वाटर स्टंड दिया गया था इस स्टंड के करने से पहले सबसे पहले रुबीना दिलेग जाती है कस्टेंसन को पानी के अंदर एक टंबर में 10 फ्लैक्स को निकालना होता है स्टंड के बाद रुमीना दिलेग की तब बिगडने लगती है और उन्हें मैडिकल के लिए ले जाया जाता है रुबीना के बाद चेटना पांडे ने स्टंड किया व बीच में ही वह अबोर्ट कर देती है आज के लिए इतना ही आप हमारे चानल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं नमस्कार